Hello dear students, so welcome to my channel Academy Villa. I am Ashutosh and let's begin today's class. So students, जैसा कि आपको पता है कि हमारे सारी वीडियोस जो थी Class-10 की इंग्लिश की बुक की, मेन इंग्लिश बुक की, वो ख़त्म हो चुकी है MCQs की, और अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे Class-10 की जो Supplementary Reader BOOK है, जो सेकेंड बुक आप कहते हो, उसके MCQs के क्वेश्चंस पे हो। ठीक है, तो आज हमारा जो चैप्टर है वो उस Supplementary Reader BOOK का पहला चैप्टर है जिसका नाम है January Night. तो इसकी पोएम्स के इस मतलब इस चैप्टर के MCQ questions को देखते हैं, बिना देरी के हुए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। तो इस वीडियो का जो पहला क्वेश्चन है वो है कि who has written January Night. तो ये चैप्टर जो है उसको किसने लिखा है, तो ये बहुत ही फेमस चैप्टर है, तो इसको आपको पता ही होगा। तो इसके राइटर हैं Premchand. So B is the right option. So moving to the next question which is who was Jabra. तो जबरा इस चैप्टर में कौन सा किरदार है, मतलब कौन है जबरा, है ना। तो Jabra was a sheep, ox, horse, dog, कौन था? तो वह एक कुत्ता था। तो dog is the right answer, so A is the right option. Moving to the third question, what made Halku very sad. यानी कि जो इस कहानी में हल्कू है उसको, यानी उस इंसान को क्यों सैड होना पड़ा, मतलब वो क्यों उदास हो गया, what is the reason. तो answer is it all about the poverty. Poverty means गरीबी, तो गरीबी की वजह से वह बहुत उदास था। चलिए तो चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं कि why did Halku and Jabra find it impossible to sleep. तो हल्कू एंड जबरा जो थे क्यों सो नहीं पा रहे थे, it is impossible to sleep, यानी कि उनके लिए असंभव हो रहा था कि वो सो पाए। तो ऐसा क्या था? तो because of cold, क्योंकि आपने कहानी में देखा उसमें बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही थी, तो it's all because of cold, यानी कि सर्द की वजह से वो दोनों सो नहीं पा रहे थे। तो C is the right option for the fourth question. Moving to the fifth one, where was Premchand born. जो हमारे कहानी के लेखक हैं उनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो उनका जन्म हुआ था वाराणसी में। ठीक है, तो D is the right option. Moving to the sixth question, what is the pen name of Premchand. यानी कि बोला जाता है ना कि एक उपनाम होता है किसी का भी, पेन नेम यानी कि जो उन राइटर्स के जो असली नाम होते हैं, है ना, उसको क्या बोलते हैं, तो पेन नेम। यानी कि प्रेमचंद का पेन, पेन नेम क्या था, तो it was Dhanpat राय। ठीक है, Dhanpat Rai is the right option, so A is the right answer. Moving to the next one, seventh question, which is Halku and Munni had saved money to buy a dash. Halku और मुन्नी जो इस कैरेक्टर, इस पोएम चैप्टर में जो किरदार हैं, उन्होंने पैसे किस चीज़ के लिए बचत किए थे? तो उन्होंने क्या करा था, उन्हें ब्लैंकेट खरीदना था, इस वजह से उन्होंने पैसे इकट्ठे किए थे। तो C is the right option. Moving to the next one, that is Halku and Jabra dash each other very much. Halku और जबरा के बीच की आ, कैसे थी बॉन्डिंग? तो वो एक दूसरे को बहुत चाहते थे, so liked. C is the right option.
कि Halku and Jabra liked each other very much, वो एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे। ठीक है, चलिए नाइन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं, which is Halku and Munni had managed to save only dash rupees for buying a blanket. Halku और मुन्नी ने कितने रुपए इकट्ठे किए थे ताकि वह एक ब्लैंकेट खरीद सके? तो it is only 3 rupees. So B is the right option. चलिए दसवां क्वेश्चन क्या है, Halku's field was destroyed by dash. ये भी आपको पता है कि हल्कू के जो खेत थे उसको किसने तबाह किया था? तो वह ना तो गाय भैंस ऐसा कुछ भी नहीं था, वह नील गाय थी। तो nilgai is the right answer, that is A. So moving to the eleventh question which is Halku was a dash. Halku क्या था? तो आपको पता है कि वो एक फार्मर था, लेकिन साथ ही साथ वो किस टाइप का फार्मर था ये भी आपको पता होना चाहिए। वह एक टीनेंट फार्मर था, गरीब टीनेंट फार्मर था, पुअर टीनेंट फार्मर, यानी कि टीनेंट मतलब जो, आ, जो किराए की खेती करते हैं उसको टीनेंट फार्मिंग करते हैं। ठीक है, तो A is the right option for the eleventh question. Moving to the twelfth, that is Premchand is a positive writer of both Hindi and dash. यानी कि जो प्रेमचंद थे वो किस किस भाषा के आ, मतलब पॉजिटिव माइंड वाले राइटर थे? तो वह एक हिंदी तो थी ही और साथ ही साथ Urdu. So C is the right option. So moving to the next one, that is thirteenth number, which is Premchand focused chiefly on dash India. Premchand जो थे ना वो आ, भारत के मतलब किस संदर्भ में फोकस करते थे, है ना? तो वह रूरल, रूरल इंडिया यानी कि देहाती जो माइंडसेट है, देहाती जो चीज़ें हैं उस पर वो फोकस ज़्यादा करते थे। तो rural is the right answer, that is A. So moving to the next, that is fourteenth number question, which is Premchand emphasised on the unity of dash. एक चीज़ और थी कि प्रेमचंद जो भी कहानी लिखा करते थे वो उसमें वह एक चीज़ पे विशेष जोर दिया करते थे, यूनिटी ऑफ डैश, यानी कि किस चीज़ की एकता पर ज़्यादा जोर देते थे, तो unity of Hindi, Hindu and Muslim, है ना, हिंदू और मुस्लिम की एकता के बारे में वो ज़्यादा जिक्र किया करते थे। तो D is the right option for the fourteenth question. So now moving to the fifteenth one, that is Premchand's book Soze Watan was banned by the dash government. तो यानी कि प्रेमचंद की जो बुक थी सोजे वतन, वो किसके द्वारा, कौन से गवर्नमेंट के द्वारा बैन कर दी गई थी? तो it was British government. So B is the right option for the fifteenth question. Now moving to the sixteenth, which is Munni advised Halku to hire himself out as a dash. Munni ने हल्कू को एडवाइस दिया कि वह अपने आप को किस टाइप का फार्म, मतलब आखिर अपने आप को क्या बना ले, है ना, तो अपने आप को वो लेबरर बना ले ताकि उससे उसको तनख्वाह मिलती रहे एक। तो C is the right option for the sixteenth number question, which is now moving to the next question, that is 17, that is Munni is a character of the story dash. देखिए ये कहाँ, ये आपको तो पता है कि इस चैप्टर में, इस चैप्टर का नाम क्या है, January Night. और अगर ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो आप जाहिर सी बात है आप बता दोगे, लेकिन यही क्वेश्चन फिर से पेपर में आएगा तो वो तो नहीं लिखा रहेगा ना कि ये कौन से चैप्टर से आ रहा है, कौन से सेक्शन में है ये। तो आपको ये क्वेश्चन अक्सर आ सकता है और ये आप कंफ्यूज भी हो सकते हो। तो इसलिए ये क्वेश्चन अच्छा है कि बोला जा रहा है कि मुन्नी कौन से कहानी का पात्र है। तो the bat, allergy, love defile, January night. जी हाँ, ये January Night जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं उसी का एक पात्र है मुन्नी। तो D is the right option for the seventeenth question. Now moving to the eighteenth number question, that is Munni was Halku's dash. और ये भी पता होना चाहिए कि मुन्नी जो थी हल्कू की वाइफ थी। तो D is the right option again. Now nineteenth number question is at the end of the story Halku was dash. यानी कि कहानी के अंत में जो हल्कू था वो किस तरीके से मतलब पेश आता है, यानी कि हल्कू को क्या होता है। तो हल्कू वॉज कंटेंडेड, यानी कि वह संतुष्ट हो जाता है अपने कार्यों से। तो C is the right option. Moving to the twentieth number question, how was all the money that Halku earn spent. बोला जा रहा है कि हल्कू ने जिस तरीके से मतलब हल्कू ने, है ना, हल्कू का जो पैसे थे अंत में कैसे ख़त्म हो जाते हैं। तो it's all because of paying off debts, यानी कि कर्ज चुकाने के चक्कर में उसके सारे पैसे जो भी उसने बचाए थे वो खर्च हो जाते हैं। तो D is the right option. Moving to the twenty one question, that is the name of Halku's wife in January night. वो आपको ये भी पहले हमने पढ़ा था ये चैप्टर, ये क्वेश्चन कि January Night चैप्टर में है ना हल्कू की जो पत्नी है उसका नाम क्या रहता है। तो इट वॉज मुन्नी, है ना। B is the right option for the twenty one question. Now the second question is, means the next question is twenty two, that is in the story January night what did Halku and Munni want to buy. ये भी आपने पहले क्वेश्चन पढ़ रखा है कि हल्कू और मुन्नी जो हैं January Night चैप्टर में क्या खरीदना चाहते हैं। तो वह एक ब्लैंकेट खरीदना चाहते हैं, तो ए ब्लैंकेट है ना, तो A is the right option. Now the last question that I have bring for you, that is Jabra run towards the field and started dash. ये भी आपको पता ही है कि जबरा जो था रात के समय जब नीलगाय वगैरह आई थी तो वो जंगल के मतलब खेतों की तरफ भाग गया और क्या करने लगा, भौंकने लगा था। तो it is B, that is barking. Jabra started barking. So B is the right option for the twenty third question. Now it's the last question. So I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको कोई क्वेरी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के मेरे से पूछें। और फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay home, stay safe. Thank you, thank you so much.